हे गाइस welcome और welcome back to Knotty Stitches. आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ Printed Kurti के गले का एक बहुत ही सुंदर सा design शेयर कर रही हूँ। तो इस design को बनाने के लिए मैंने प्लेन ब्लैक Fabric में से साढ़े चार इंच चौड़ी और चौदह इंच लंबी एक पट्टी काट ली है और इसके पीछे मैंने फ्यूज़ पेपर चिपका लिया है। अब हमें इस तरह की कोई भी Lace लेनी है। यहाँ पर मैं वाइट कलर की Lace ले रही हूँ क्योंकि ये मेरे Kurti के प्रिंट के साथ मैच हो रही है। और इस Lace को अब मैं इस पट्टी की दोनों किनारियों पर इस तरीके से अटैच कर लूँगी। Lace का कलर और design आप अपनी पसंद के हिसाब से ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने दोनों किनारियों पर Lace को अच्छे से अटैच कर लिया है इस तरह। अब हम साइड से एक्स्ट्रा Lace को काट देंगे और इसे अच्छे से प्रेस कर देंगे। अब यहाँ पर मैंने Printed Fabric की एक पट्टी ली है और इस तरीके से Lace की किनारी पर हमें इसको रखना है और सिलाई लगानी है। जो सिलाई हमने Lace को अटैच करते हुए लगाई थी बिल्कुल उसके ऊपर ही मैंने यहाँ पर सिलाई लगा ली है और इस तरह से पट्टी को मैंने फोल्ड कर दिया है और तकरीबन आधा इंच चौड़ी एक पाइपिंग मैंने यहाँ पर बना दी है। पीछे से एक्स्ट्रा Fabric को अब हम काट लेंगे और इसी तरह से हम दूसरी तरफ भी पाइपिंग बना देंगे इस तरह। अब हम इसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे और यहाँ पर फिर से सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर दोनों तरफ मैंने पाइपिंग बना दी और अब हम इसके नीचे की तरफ भी पाइपिंग बनाएंगे। इस पट्टी के तीन तरफ हमें इस तरह से पाइपिंग बनानी है और ऊपर वाली तरफ हमें ऐसे ही छोड़ देनी है क्योंकि वो साइड गले के नीचे दब जाएगी। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर इस पट्टी को अटैच कर दिया। साइड से पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड करके इस तरह मोड़ देना है ताकि इसकी किनारी पर एक्स्ट्रा धागे नज़र ना आए। और अब यहाँ पर हमें सिलाई लगा देनी है। अब इसके पीछे से एक्स्ट्रा कपड़े को हम काट देंगे और बहुत ही सफाई से इस पट्टी के तीनों तरफ ये पाइपिंग बन गई है। आप चाहे तो यहाँ पर प्लेन कपड़े से भी पाइपिंग बना सकते हैं। अब इस पैनल को हम Kurti के फ्रंट पर रखेंगे। तो यहाँ पर मैं सात इंच की दूरी पर इसको रख रही हूँ क्योंकि ऊपर गला बन जाएगा। और इस तरह से बिल्कुल सेंटर में इस पैनल को रख के यहाँ पर हम सिलाई लगा देंगे। ये देखिए, बिल्कुल सफाई से बिल्कुल सेंटर में हमें इस पैनल को अटैच करना है। इस तरह से पैनल को अटैच करने के बाद हम इसके चारों तरफ एक और Lace अटैच करेंगे। यहाँ पर भी मैंने वाइट कलर की ही Lace ली है। ये Lace थोड़ी सी बारीक है। साइड पर अटैच करने के लिए आपको भी इसी तरह की कोई बारीक Lace ही लेनी है। Lace का design और कलर आप अपनी पसंद के हिसाब से ले सकते हैं, लेकिन इस तरह साइड पर अटैच करने के लिए बहुत ज़्यादा चौड़ी Lace मत लीजिएगा। आप चाहे तो यहाँ पर पाइपिंग भी कर सकते हैं या फिर गोटा भी लगा सकते हैं।
ये देखिए, इस तरह से मैंने ये Lace यहाँ पर अटैच कर दी है और ये पैनल अभी से बहुत सुंदर दिख रहा है। अब इस Lace की दूसरी किनारे पर भी हम सिलाई लगा देंगे इस तरह। तो ये पैनल हमारा अच्छे से अटैच हो गया है और अब हम इसके ऊपर गला बना देंगे। तो इसके ऊपर बनाने के लिए मैंने गोल गला पहले से ही बना कर रखा है। तो इस तरह गोल गला भी मैंने इसके ऊपर बना दिया है और इस पैनल के बीच में मैंने मोतियों वाले बटन्स लगा दिए हैं। तो गाइज़ आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब के बटन के साथ साथ बेल आइकन को भी ज़रूर दबा लें ताकि आपको मेरे सभी वीडियोस की अपडेट सबसे पहले मिल सकें। तो guys thank you so much for watching. Bye bye.